Hello my dear friends, कैसे हैं आप सब? Welcome back to Om Kleem Krishnaya Namaha. आज रात को 12 बजते ही अगर आप इस मंत्र का जाप करोगे, आप देखोगे कि आपकी विश बहुत जल्दी पूरी हो रही है। रात ही रात में आपको गुड न्यूज़ सुनने को मिल सकती है, नहीं तो तीन दिन के अंदर अंदर आपकी विश पूरी हो जाएगी। बहुत ज़्यादा इफ़ेक्टिव है ये। आज रात को 12 बजे भगवान श्री कृष्ण का जन्म होगा। अष्टमी तिथि प्रारंभ हो जाएगी रात को नौ बज के इक्कीस मिनट से और कल रात को ग्यारह बजे तक रहेगी अष्टमी तिथि। और भगवान श्री कृष्ण का जन्म आज रात को 12 बजे ही होगा, क्योंकि अष्टमी तिथि में उनका जन्म हुआ था, तो आज रात को 12 बजे उनका जन्म होगा। आज रात को 12 बजते ही आपने इस मंत्र का जाप करना है, अपनी विशेष को बोलना है, चाहे आपने व्रत किया है या या नहीं किया है तब भी, अगर व्रत नहीं भी किया है तब भी आप इस मंत्र को बोलेंगे, आपकी विश ज़रूर पूरी होगी। आप देखोगे कि चारों तरफ से आपके काम बनने लग गए हैं, जो भी काम अटके हुए थे काम बन रहे हैं और घर में सुख समृद्धि आ रही है, खुशियाँ आ रही हैं, पैसा आ रहा है, सारी चीज़ें अच्छी हो रही हैं, लाइफ में पॉजिटिविटी आ रही है। आज के दिन आपने क्या करना है, नहा धो के बिल्कुल स्वच्छ होके आपने भगवान श्री कृष्ण की पूजा करनी है। वैसे तो दिन भर आप उनका नाम जपते रहें, राधे कृष्णा राधे कृष्णा राधे कृष्णा, भगवान का नाम जपते रहें। जितना ज़्यादा जाप करेंगे आज के दिन उनका, उतनी जल्दी भगवान खुश होंगे और बिना मांगे ही सब कुछ दे देंगे, सारी मनोकामनाएं पूरी करेंगे। रात को आपने क्या करना है, रात को 12 बजते ही आपने ओम क्लीम कृष्णाय नमः मंत्र जाप करना है। अगर मंदिर जाके करेंगे तो बहुत अच्छा होगा, क्योंकि मंदिर में विधि विधान से पूजा अर्चना होती है, तो मंदिर में बहुत सारी पॉजिटिविटी होती है, सकारात्मकता होती है। मंदिर का जो एनवायरनमेंट होता है बहुत ज़्यादा पवित्र होता है। तो मंदिर में बैठ के अगर आप करोगे 108 बार ओम क्लीम कृष्णाय नमः, ओम क्लीम कृष्णाय नमः, वहाँ बैठ के आपने भगवान श्री कृष्ण के सामने बैठ के आपने मंत्र का जाप करना है। उसके बाद आपने क्या करना है, उसके बाद आपने 1176 हरे कृष्णा 1176 हरे कृष्णा 21 बार बोलना है। पहले 108 बार ओम क्लीम कृष्णाय नमः मंत्र जाप करना है। पूरी आपने पूरी श्रद्धा के साथ, विश्वास के साथ मंत्र जाप करना है, जैसे भगवान स्वयं आपके सामने खड़े हैं और आपको सुन रहे हैं। उसके बाद आपने 1176 हरे कृष्णा 21 बार बोलना है, साथ में अपनी विश बोलनी है। जो भी आप मनोकामना अपनी पूरी करवाना चाहते हो साथ में वो ज़रूर बोलें। अगर आप नौकरी के लिए कर रहे हैं तो आपने बोलना है 1176 हरे कृष्णा मुझे नौकरी मिल रही है, 1176 हरे कृष्णा मुझे नौकरी मिल रही है। ठीक है, अगर आप love मैरिज के लिए कर रहे हैं तो आपने बोलना है 1176 हरे कृष्णा मेरी love मैरिज हो रही है। अपने पार्टनर का नाम भी बोल सकते हैं कि मेरी सो एंड सो पर्सन के साथ love मैरिज हो रही है। अगर आप एग्ज़ाम क्लियर करने के लिए कर रहे हैं तो आपने बोलना है 1176 हरे कृष्णा मेरा एग्ज़ाम क्लियर हो रहा है।
अगर आप घर में सुख समृद्धि के लिए कर रहे हैं तो आपने बोलना है one one seven six Hare Krishna, मेरे घर में सुख समृद्धि आ रही है। जो भी आपके विश है one one seven six Hare Krishna बोलने के बाद अपनी विश बोलनी है। ये आपने 21 बार बोलना है, इससे ज़्यादा भी बोल सकते हैं, लेकिन मिनिमम 21 बार आपने ज़रूर बोलना है। और आपने अपनी विश को विजुलाइज करना है कि जैसे सच में आपकी विश पूरी हो रही है। आपको हैप्पीनेस होनी चाहिए, बिल्कुल खुशी के साथ बोलना है, मन में पॉजिटिविटी होनी चाहिए, कोई भी नेगेटिव विचार आपके दिमाग में नहीं होने चाहिए उस समय। जितना पॉजिटिव रखेंगे अपने आप को, उतनी जल्दी विशेष पूरी होंगी, उतनी जल्दी आपकी लाइफ में पॉजिटिविटी अट्रैक्ट होगी। और उस टाइम जो भी आप बोल रहे हो उसी दिन से वो चीज़ें आपकी ज़िंदगी में आनी शुरू हो जाएंगी। जो भी आप बोल रहे हो, आपका काम बनने लग जाएगा, आपको फ़र्क दिखने लग जाएगा कि आपकी विश पूरी होती हुई आपको नज़र आने लग जाएगी। आज रात को 12 बजे आपने ये करना है, मंदिर जाके करेंगे तो बहुत अच्छा होगा, लेकिन अगर मंदिर नहीं जा सकते तो घर में बैठ के भी आप कर सकते हैं। आपको बताया था मैंने कि radha krishna ji की फ़ोटो अपने घर में ज़रूर लगाएं और उनके आगे बैठ के, फ़ोटो के आगे बैठ के आप ये उपाय कर सकते हैं, बहुत ज़्यादा अच्छा होगा। आज भी करना है, कल भी ज़रूर करें, कल भी, क्योंकि अष्टमी तिथि कल रात को 11 बजे तक रहेगी, तो कल आपने रात को 11 बजे से पहले पहले इसको करना है, आज रात को 12 बजे करना है, ठीक है। और आप देखोगे कि कितनी जल्दी आपकी लाइफ में पॉजिटिविटी आ रही है। अगर आपकी विश एक दिन में या दो दिन में पूरी हो जाती है तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन अगर नहीं होती है, इन केस अगर नहीं होती, तो आप इसको 11 दिन तक ज़रूर करें। डेली रात को आपने भगवान की फ़ोटो के सामने बैठ के आपने मंत्र जाप करना है और अपनी विश बोलनी है। घर में बैठ के भी कर सकते हैं, जन्माष्टमी वाले दिन आप मंदिर में जाके कर सकते हैं, अदरवाइज़ आप इसको घर में बैठ के भी कर सकते हैं। बहुत अच्छा होगा, आप देखोगे कितनी जल्दी लाइफ में पॉजिटिविटी आने लग जाएगी, सारे बिगड़े हुए काम बनने लग जाएंगे, मनोकामनाएं पूरी होंगी, पूरे परिवार को आशीर्वाद मिलेगा, सुख समृद्धि का आशीर्वाद मिलेगा, घर में खुशियां आनी शुरू हो जाएंगी, काम बनने लग जाएंगे, जो भी अटके हुए काम है सभी बनने लग जाएंगे और आपकी विश जो आप बोलोगे 21 बार ज़रूर पूरी होगी, डेफिनेटली पूरी होगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय श्री krishna.